कि नमस्कार स्वागता आपका हमारी चैनल में मैं हूँ आपके साथ हर्जुन खजूरिया मैं बूबा मुफ्ती जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री लगातार किसी ना किसी बयान से विवादों में बनी रहती है अब एक और ब्यान आया है मैं बूबा मुफ्ती का सामने वो है यूनिक फैमिली आईडी कोड को लेकर और इसको लेकर जो है मैं बूबा मुफ्ती ने काया कि एक सर्विलांस टूल है के अंदर सरकार पर आडोप लगाए गए हैं पूर्मुख्यमंत्री की तरफ से दरसल मैं मैं बूबा मुफ्ती ने टूइट करते हुए लिखा कि जमू कश्मीर के निवासियों के लिए विशिष्ट परिवार पहचान पत्र जो बनाया जा रहा है इसे बनाना इस बात का संकेत है कि 2019 के बाद से अविश्वास बढ़ रहा है कि यहां पर सवाल यह बनता है कि लगा कुझ भी स्टैप केंदर सरकार जमू कश्मीर के लिए उढ़ाती है तो मैं बूबा मुफ्ती सबसे पहले अपना जंडा लेकर आ गया जाती है दरसल सोंवार को ट्वीट करते हुए जमू कश्मीर प्रशासन द्वारा केंदर शासित प्रदेश में सभी परिवारों के निवासियों पर नजर रखने का और शिकंजा कसने का पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि कश्मीरियों को शक की निगा से देखा जाता है वहीं परिवारों को विशिस्ट पैचान पत्र देने की योजना को लेकर नोने कहा कि इसको निगरानी का एक अन्य हदगंडा जो है महबूबा मुफ्ती की तरफ से बताया गया वहीं ट्वीट करते हुए महबूबा मुफ्ती ने लिखा कि जमु कश्मीर के निवासियों के लिए विशिस्ट परिवार पैचान पत्र बनाना इस बात का संकेत है जैसा हमने आपको पहले बता है 2019 का जिक्र किया लेकिन यहां पर सवाल यह बनता है महबूबा मुफ्ती से कि यह यूनीक फैमिली आईडी कोड यह तो हर्याना में भी लागू हो चुका है उत्राखंड में इसको लेकर काम चल रहा है लेकिन जब जम्मु कश्मीर में इसको लागू करने की बात आती है तो महबूबा मुफ्ती हमेशा स से किसी ना किसी स्टैप के अगेंस दिखाई देती है दरसल प्रतेक परिवार का एक अनुठा कोड होगा यह यूनीक फैमिली कोड गोर तलब है कि जम्मु कश्मीर प्रशासन केंदर शासित प्रदेश में सभी परिवारों के लिए एक प्रामानिक डेटाबेस बनाने की य प्रतेक परिवार को एक अनुठा कोड दिया जाएगा और जिसका उद्देश यह होगा कि जितने भी अलग-लग समाजी की योजनाओं के जो पात्र हैं वो लाबार्थियों के चेहन का उससे जो है आसान बनाने में जो है इसका काम मिले वहीं इसको लेकर जहां एक तरफ भ मनोर सीनहा और हर्याना के मुख्यमंत्री मनोरलाल खटर ने डिजिटल जमू कश्मीर वीजन को लेते हुए डिजिटल जमू कश्मीर वीजन के लिए एक डाकुमेंट जारी किया और वहीं इस योजना को लेकर प्रशासन एड्मिनिस्ट्रेशन की तरफ से कहा गया कि इसका फैमिली आइडिया वंटित करने के प्रस्तावित कदम का स्वागत किया है वहीं कुछ अन्य दल इसकी अलोचना करते हुए नीजी डेटा सुरक्षा पर चिंता व्यक्त कर रहे हैं लेकिन इससे पहले हर्याना हो या फिर उत्राखंडो जैसा हमने आपको पहले भी पता है ह पर्याना हो उत्राखंडो वहां पर इसी तरह का परिवार पहचान पत्र बन चुका है अब आपके मन में सवाल उठ रहोगा आखिरकार क्या है यह फैमिली आइडिंटिटी चार्ट दरसल फैमिली आइडिंटिटी कार्ड यानि की हर एक परिवार का अपना अलग पहचान इसको इस तरह से समझ लीजिए कि ये ठीक वैसा ही है जैसे आपका आधार कार्ड होता है लेकिन आधार कार्ड में हर एक व्यक्ति का आपना डेटा रहता है लेकिन परिवार पहचान पत्र में परिवार के हर एक सदस्य का डेटा होगा वहीं अगर बात की जाए तो हर्याना म भी काफी पहले से ही इस तरह के काड को जो है परिवार को जारी किया जा रहा है लंबे समय से जारी किया जाता है इस काड में परिवार के हर एक सदस्य की जानकारी होती है हर्याना में हर परिवार को आठ डिजिट का एट डिजिट का यूनिक नंबर दिया जाता है वहीं family data का automatic updation इसमें हो सके इसके लिए family ID को birth, data birth, death और marriage record से जोड़ा जाता है ताकि सब record उसमें आ सके लेकिन इससे फाइदा क्या होता है आपके मन में ये भी सवाल उठ रहा होगा आपको बताते हैं इससे ना सिरफ आपको बलकि सरकार को भी काफी फाइदा होगा आपको क्या फाइदा होगा तो आपको जितनी भी सरकारी योजनाओं का फाइदा है वो मिल सकेगा अगर आप उसके लिए eligible हैं तो आपको उसका फाइदा मिलेगा सरकारी योजनाओं का और वहीं एक बार family ID card अगर बन जाता है family ID card बनने के बाद आपको हर बार अलग अलग योजनाओं का लाब लेने के लिए apply नहीं करना होगा जो पहले अप्लाई करना पड़ता है लगले ओडिनाओं के लिए वो आपको नहीं करना पड़ेगा और वही नाहीं बार-बार आपको दस्तावेज जमा करने होंगे इतना ही नहीं इस कार्ड में परिवार की हर जानकारी होगी इससे आपको जाती, निवास, आय या फिर दिव्यांग आईडी कार्ड अलग से बनाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी वहीं सरकार को इस कदम से ये फाइदा होगा कि उसके करोडों रुपे बचेंगे हर्याना के मुख्यमंत्री मनोरलाल खटर ने बताया था इस फैमिली कार्ड को लेकर की फैमिली आईडी और आधार कार्ड की वज़ा से सरकार के बारां सो करोड रुपे बचे हैं और वहीं इन सब चीजों को वंचित करते हुए मैबूबा मुफ्ती का ये ब्यान आना बेहत नींदनिया है जब अनुछे 370 को हटाया गया उसके बाद लगातार प्रयास किया जा रहा है के इंदर सरकार की तरव से कि जो नियम बाकी राज्यों में लागू होते हैं जो चीजे बाकी राज्यों में बनती है वो जम्मू कश्मीर में भी बनाई जाए लेकिन हमेशा से चाहे वो महबूबा मुफ्ती हो या फिर पारुक अब्दुल्ला हो हमेशा से इन रिफॉर्म्स के अगेंस्ट ही खड़ साल का कि कश्मीर के घरगर में हुरियत कॉंफरेंस के दफ्तर के बाहर तीरंगा फैर आगया बैरहाल जो यह टूइट किया गया इसके माइने क्या है इस टूइट में लिखा गया कि कश्मीरियों को गहरे संदे के साथ देखा जाता है सबसे पहला सवाल यहां पर यह बनता नहीं है जम्मू के बारे में कोई बात नहीं करेगा चाहे वो फारुक अब्दुल्ला हो या फिर महभूबा मुफ्ती हो हमेशा से कश्मीरियों की बात की जाती है लेकिन जम्मू को हमेशा से नजरणदास किया जाता है जमू संबा को नजरणदास किया जाता है तो इस ट् soprãy vikt के माइने से भी जै समझा जाय कि क्या सिर्फ आपकी राजनीती जो है आपको कश्मीर तक सिमित करनी चाहिए तो फिर आप क्यों कहते हैं कि पूरे कश्मीर के निवासियों के लिए ना कि कश्मीर के निवासियों के लिए वहां सवाल आपसे इस बनता है आप यहां पर पर राजनिती कर रहे हैं मभुबा मुफ्ती इस नाम पर कि लोगों की निगराने इस काड़ से की जाएगी लेकिन जब इसी कश्मीर के अंदर पाकिस्तान से आ हुए आतंगवादी पाकिस्तान समर्थित आतंगवादी भाहरी-परदेश के लोगों को अपना निशाना बनात कि उस्समिय कहा जाती हैं आपकी समवेदनाएं उस्समिय आप क्यूंहीं कहती कि इन पर भी जो है सर्विलांस जुई है टैक्टिक किया जाना चाहिए जो यातंगवादी गतिवीदियों में शामिल है उस्समिय क्यों मैं भूबम्मुफ्ती का यह दियान सामने नहीं आता कि देश के Armed Forces की सुरक्षा हमारे लिए एहम है उनकी सुरक्षा हैं है तो उनके लिए जो है सरकार को कदम उठाने चाहिए जो कि सरकार कर रही है लेकिन लगातार एक तरफा बियानबाजी करना हमेशा विवादों में बना रहना ये महभूबा मुफ्ति की आदत सी बन गई है कभी तिरंगे पर सवाल उठाना कभी बार-बार ये कहना कि पाकिस्तान से बात कीजिए लेकिन वही पाकिस्तान से आई हुए आतंगवादी जब हमारे देश के आन्फोर्सिज के सिपाहियों को निशाना बनाते हैं उससे में कहां जाती है मैभूबा मुफ्ति तो यहां पर अध्यन करने वाली बात यह है कि फिर से एक जो नया मूव लिया जा रहा है केंदर सरकार की तरफ से जमू कश्मीर के निवासियों के लिए ताकि उनको योजनाओं का लाब मिल सके इसके विरोध में भी खड़ी इसको लेकर आपकी जो भी राय है आप हमारे साथ कमेंड बॉक्स में शेर कर सकते हैं और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहे हैं हमारे साथ धन्यवाद